फैक्ट एडिशन के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। सो गाइस, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोग वन मिलियन शॉर्ट में लिखो तो आप लोग क्या लिखोगे? वन लिखोगे और उसके साइड में एम लिख दोगे। लेकिन अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोग वन बिलियन शॉर्ट में लिखो तो आप लोग वन लिखोगे और साइड में बी लिख दोगे। लेकिन अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोग वन थाउजेंड लिखो तो आप लोग वन टी नहीं लिखोगे, आप लोग लिखोगे वन के। तो क्या आप लोगों को पता है कि आखिरकार थाउजेंड के लिए के का प्रयोग क्यों किया जाता है, आखिरकार इसके पीछे का फैक्ट क्या है? और आप लोगों ने कभी ना कभी टीवी शो में एक सीन तो देखा ही होगा कि अगर कोई भी पर्सन वहाँ डिप्रेशन में आता है तो वो घर आकर डायरेक्ट जो है बाथरूम में ठंडे ठंडे पानी से नहाता है। तो क्या आप लोगों को पता है कि उसके पीछे भी एक फैक्ट छुपी हुई है? और आप लोगों ने बहुत लोगों को बरगद या फिर पीपल के वृक्ष का पूजा करते तो देखा ही होगा, लेकिन क्या आप लोगों को ये पता कि आखिरकार लोग पीपल पेड़ का ही पूजा क्यों करते हैं, कुछ और पेड़ का क्यों नहीं करते? इसके पीछे भी एक बहुत ही बड़ी फैक्ट छुपी हुई है। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके बगल का बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लेना। नंबर फोर्टीन, स्टॉकहोम स्वीडन नाम की एक जगह है और वहाँ के लोग बहुत ही स्पीड से कार ड्राइव करते थे। तो वहाँ एक डिवाइस रख दिया गया है, मतलब जहाँ से बहुत अधिक आना जाना लोग करते थे वहाँ पास एक डिवाइस रख दिया गया है और वो जो डिवाइस है वो कार का नंबर नोट करता है और उसके बाद जो कार की स्पीड है उसको नोट करता है। और अगर जिसकी कार की स्पीड नॉर्मल रहती है तो उसके अकाउंट पर एक टिकट चला जाता है और बाद में सभी टिकटों का एक प्राइज़ निकलता है, तो जो भी विनर होता है उसे प्राइज़ दे दिया जाता है। तो ये वहाँ बहुत ही अच्छा एक कानून बनाया गया है।
और
जब से ये डिवाइस वहाँ रखा गया है तब से लोग बहुत ही नॉर्मल स्पीड से कार को चलाते हैं। तो इस डिवाइस को रखने से बहुत ही ज़्यादा फायदे भी हुए हैं।
तो
तो आप लोगों को क्या लगता है ऐसा ही डिवाइस हमारे इंडिया में भी होना चाहिए कि नहीं? ये मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। नंबर थर्टीन, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि हर पुरुष अपने पूरे लाइफ का चौदह दिन ट्रैफिक में ही गुजार देता है और महिलाएं दस साल सिर्फ और सिर्फ रसोई घर में ही गुजार देती है। और महिलाएं ये भी सोचकर गुजार देती है दो साल कि वे कौन सा कपड़ा पहनूं। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि एक फैक्ट ये भी है कि औसत व्यक्ति अपने पूरे जीवन के दो साल फ़ोन चलाने पर ही गुजार देता है। नंबर ट्वेल्व, आप लोगों ने कभी ना कभी ऑक्टोपस तो देखा ही होगा। ये देखो आपके मोबाइल स्क्रीन पर, यह है ऑक्टोपस जिसका आकार काफ़ी बड़ा होता है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि जब ऑक्टोपस का बच्चा जन्म लेता है तब वो केवल दो सेंटीमीटर का होता है और दिखने में कुछ ऐसा दिखता है। देख सकते हो वो हमारे हाथ की सिर्फ फिंगर की उंगलियों में ही कितने आसानी से आ जाता है। तो जो ऑक्टोपस का बच्चा जन्म लेता है तो उस समय वो सिर्फ दो सेंटीमीटर का होता है और उसके बाद वो इतना बड़ा हो जाता है। नंबर इलेवन, आप लोगों ने कभी ना कभी perfume तो लगाया ही होगा, लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि जो perfume होता है उसमें 75% एथिल मिलाया जाता है, मतलब 75% एथिल मिलाया जाता है और इसके साथ ही साथ 25% सुगंधित तेल मिलाया जाता है, जिससे कि आपका perfume पूरी तरह से बनकर तैयार होता है। मतलब यहाँ पास हम बोल सकते हैं कि जो perfume है वो 75% एथिल मिलाया जाता है, 25% सुगंधित तेलों के मिश्रण से बनता है।
और नंबर
नंबर 10, हमारे पूरे शरीर में सबसे पतली चमड़ी हमारे आंखों की होती है, जो कि 0.2 mm से लेकर 0.5 mm तक हो सकती है।
और
अगर हम हमारे शरीर में सबसे मोटी चमड़ी की बात करते हैं तो हमारे पूरे शरीर में सबसे मोटी चमड़ी हमारे तलवे की होती है, जो कि तकरीबन 4 mm तक हो सकती है।
है।
नंबर 9, क्या आप लोगों को ये पता है कि जो पेड़ों का अध्ययन करते हैं उसको किस नाम से जाना जाता है? तो सुनो, पेड़ों के अध्ययन को डेंड्रोलॉजी कहा जाता है।
है।
नंबर 8, क्या आप लोगों ने कभी ये सोचा कि इस पूरे वर्ल्ड में सबसे कम उम्र में माता-पिता बनने वाले व्यक्ति कौन थे? तो सुनो, इस पूरे वर्ल्ड में सबसे कम उम्र में, मतलब 8 और 9 साल में ही माता-पिता बन गए थे। और ये जो घटना है वो 1910 में चीन में हुई थी। मतलब चीन में जो लोग रहते थे तो उनकी उम्र 8 और 9 साल थी और वो 8 और 9 साल की उम्र में ही माता-पिता बन गए थे। नंबर 7, एक नॉर्मल इंसान अपनी पूरे ज़िंदगी में 18 करोड़ सैंतीस लाख पचपन हज़ार छः सौ कदम चलता है, जो कि इस पूरे धरती के 5 चक्कर के बराबर है।
है।
नंबर 6, और ये जो फैक्ट है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए इस फैक्ट को एकदम ध्यान से जरूर सुनना। जो हमारा दिमाग है ना, जो हमारा ब्रेन, वो अपने पूरे दिमाग का सिर्फ 10% ही उपयोग करता है। और क्या आप लोगों को ये पता है कि जो हमारा दिमाग है वो सबसे ज़्यादा हमारे आँखों को संभालने में ही लगा रहता है। मतलब जो हमारा दिमाग है वो सबसे ज़्यादा फोकस हमारे आँखों को बचाने में ही करता है। तभी आप लोग देखना ऐसा बहुत ही कम केस आता है जिसमें किसी के आँख को लगा हो। हमारे पूरे शरीर में कहीं पर भी चोट लग जाता है, लेकिन जो सबसे कम है वो है हमारा आँख। हमारे पूरे शरीर का आँख ही एक ऐसा अंग है जिसमें सबसे कम चोट लगते हैं, क्योंकि जो हमारा ब्रेन रहता है वो सबसे ज़्यादा फोकस हमारी आंखों पर ही करते हैं। नंबर 5, हमारे भारत में कोई भी ग्रेट वर्क करता है तो उसे भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि भारत रत्न के साथ कोई भी रकम नहीं दिया जाता, पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के द्वारा एक प्रमाण पत्र दिया जाता है और साथ ही साथ एक मेडल से सम्मानित किया जाता है। और उस मेडल की कीमत होती है दो लाख संतावन हज़ार सात सौ बत्तीस रुपये। नंबर 4, जैसा कि मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि बहुत लोगों को प्यार से भी डर लगता है और प्यार से लगने वाले डर को फिलोफोबिया कहा जाता है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें अपने नाभि को छूने से डर लगता है और नाभि को छूने से लगने वाले डर को ओम्फेलोफोबिया कहा जाता है। नंबर थ्री, आप लोगों ने पीपल पेड़ की पूजा करते हुए तो बहुत लोगों को देखा होगा, लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि अगर लोग पीपल पेड़ की पूजा करते हैं तो उसके पीछे ये सोचते हैं कि अगर हम पीपल पेड़ की पूजा करते हैं तो भूत प्रेत दूर भागते हैं। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि वैज्ञानिक तर्क यह कहता है कि अगर आप लोग पीपल पेड़ की पूजा करते हो तो इस पेड़ के प्रति लोगों का सम्मान बढ़ता है और उस पेड़ को नहीं काटते हैं क्योंकि लोग उसकी पूजा करते हैं। तो वैज्ञानिक तर्क यह कहता है कि पीपल एकमात्र ऐसा पेड़ है जो रात में भी ऑक्सीजन गैस प्रवाहित करती है। नंबर टू, जैसा कि आप लोगों को पता है कि एक हज़ार को वन के लिखा जाता है और वहीं दस हज़ार को टेन के लिखा जाता है। और अगर हम एक लाख की बात करें तो एक लाख को हंड्रेड के लिखा जाता है, जबकि एक हज़ार को वन थाउजेंड कहा जाता है ना, तो वन थाउजेंड के लिए वन टी लिखना चाहिए, लेकिन यहाँ पर थाउजेंड के लिए के का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो सुनो, के का मतलब होता है किलो, और ये जो किलो शब्द है वो ग्रीक भाषा के किलोई शब्द से आया है, जिसका मतलब होता है एक हजार। जब फ्रांस के कुछ वैज्ञानिक मैट्रिक सिस्टम तैयार कर रहे थे तो उस समय उन्होंने हर इकाई को उसके पहले इकाई से दस गुना अधिक रखा और बाद वाली इकाई को दस गुना कम रखा। जैसे कि लंबाई वाली इकाई कुछ इस तरह होती है, दस मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर बराबर एक डेसीमीटर और दस डेसीमीटर बराबर एक मीटर। तो इसी तरह वजन के लिए मीटर की जगह पर ग्राम का उपयोग किया गया और मात्रा वाली इकाई के लिए लीटर का उपयोग किया जाता है। फ्रांस के वैज्ञानिक ने हर एक इकाई को ऐसा नाम दिया था जिससे उसकी वैल्यू का पता चल सके। इसीलिए जब हजार वाली इकाई को रखा गया था तो उसके लिए किलो शब्द को चुना गया था। इसीलिए आज के डेट पर हम लोग एक हज़ार के लिए वन के और दस हज़ार के लिए टेन के और एक लाख के लिए सौ के का प्रयोग करते हैं। मतलब आज के डेट में हम लोग इसी कारण आज तक एक हज़ार के लिए के का प्रयोग करते हैं। मैंने इस टॉपिक को बहुत ही डीपली से समझाने की कोशिश की है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आ गई होगी। तो इसी बात पे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना। नंबर वन, आप लोगों ने टीवी शो पर कभी ना कभी एक सीन तो देखा ही होगा कि जैसे ही कोई पर्सन थोड़ा सा भी टेंशन में आता है तो वो सबसे पहले घर आकर ठंडे ठंडे पानी से नहाता है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि आखिरकार वो घर आकर सबसे पहले ठंडे पानी से ही क्यों नहाता है? आखिरकार इसके पीछे का फैक्ट क्या है? तो सुनो, ठंडे पानी से नहाने से तनाव और टेंशन कम होता है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है कि ठंडे पानी का टेम्परेचर 12 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड से कम नहीं होना चाहिए। अब मैंने तो आप लोगों को बहुत सारे फैक्ट्स बता दिए। अब ये रहा आप लोगों से मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन, और आप लोगों से जो क्वेश्चन है वो यह है कि एक लड़का एक लड़की के पास से गुजरता है और वो लड़की को बोलता है वन फोर थ्री, जिसका मतलब होता है आई लव you. तो लड़की उसे बोलती है ट्वेंटी फाइव फाइव नाइनटीन। तो बताओ कि आखिरकार वो लड़की उस लड़के से क्या कहती है। देखते हैं हमारे वीडियोस को कितने इंटेलिजेंट पर्सन देखते हैं और कितने लोग इसका आंसर सही सही दे पाते हैं। और आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में ये ज़रूर बताना कि आप लोगों को इतने सारे फैक्ट्स में से सबसे अच्छा और सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स कौन सा लगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी इसी तरह की एक बहुत ही कमाल की एपिसोड के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।